अभी जो मुद्दा आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ, हो सकता है आपने पहले इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ लिया होगा। ये है तो पुराना, एक साल पुराना, और शुरुआत उसकी 2017 में हुई थी। मैं इसको सीक्वेंस में बताऊंगा। अभी meerut पुलिस का ट्वीट आया है कि हमने ये क्रैक कर लिया है कि इसके पीछे कौन जो ब्लैक मैजिक प्रैक्टिशनर है जिसने ये सब करा है, जिसकी वजह से, जिसका मतलब थोड़ा मूल हाथ है। लेकिन ये ब्लैक मैजिक प्रैक्टिशनर ये सब तो अलग चीज़ है कि क्योंकि एक इस मुद्दे में जो लड़की है उसके ऊपर काला जादू भी किया गया है, तो वो दूसरी चीज़ आएगी, वो एक अलग मुद्दा है और उसका बहुत छोटा हिस्सा है। ये घटना हुई, ये घटना शुरू, मतलब लिंक बताता हूँ, 2017 में जब लड़की बीकॉम पढ़ रही थी लुधियाना में खालसा कॉलेज से, वहाँ वो एक लड़के से मिलती है, उसका नाम अमन है। लड़का अपना नाम अमन बताता है। इन दोनों में नॉर्मल फ्रेंडशिप, फिर रिलेशनशिप, परिवार वालों से लड़की थोड़ा सा आ, उस टाइप की थी कि कट कट के रहती थी। उन लोगों को इस लड़के का रहना पसंद नहीं था, वो अपने अंकल के यहाँ रहती थी, तो उनको इस लड़के का आना मिलना जुलना पसंद नहीं था बिल्कुल भी। कभी कभी फैमिली की बात मान लेनी चाहिए। इस वीडियो से आपको कई चीज़ें सीखने को मिलेंगी और स्पेसिफिकली मैं चाहता हूँ अगर लड़कियाँ इसको सीरियसली लें और लड़कियों तक की बात पहुँचे तो ज़्यादा अच्छा है, थोड़ी ज़िंदगियाँ बच जाएंगी। और मुझे कोई अगर हिंदू muslim करने का एलिगेशन लगाने वाला वीडियो में तो प्लीज़, ये मैं किसी स्टोरी को कोट कर रहा हूँ, वो रियल घटना है। मैं सोर्स नीचे दे दूंगा, एक से दो लिंक होगी, पूरा पढ़ लीजिएगा। मैंने कुछ ऊपर नीचे ज़्यादा बोल दिया हो तो कमेंट में बता देना कि तुमने स्टोरी से ज़्यादा कुछ बोला है जो स्टोरी में नहीं है एक्चुअल। तो इन लोगों में रिलेशनशिप चलता है। वो लड़की इतना इसके प्यार में पड़ जाती है, इतना अफेक्शन हो जाता है कि वो घर के गहने तक चुरा के ले जाती है साथ रहने के लिए। और क्योंकि कमा वमा भी रही होती, जॉब भी बाद में करने लग जाती है अपनी पढ़ाई करने के बाद, तो फैमिली पर उतना डिपेंडेंट नहीं होती, तो फैमिली की टोक टाक भी पसंद नहीं होती, तो ये लोग साथ में रहते हैं थोड़ा बहुत। ये लोग एक बार शादी भी कर लेते हैं, जिसका पता चलता है उनके अंकल को इसके फेसबुक पेज से। आपको लड़की की फ़ोटो भी दिख चुकी होगी। लड़की जब लड़के को प्रेशराइज करने लगी, लड़का meerut से ही था, कि मुझे मिलवाओ अपने पेरेंट्स से। अब मिलवाए तो कैसे मिलवाए, उसने तो झूठ बोला था। उसने बुलाया, उसने मिलने के लिए बुलाया और अपने परिवार के साथ मिलके ईद को, ईद की रात में, चांद रात जिसे कहते हैं, वो भी कोट किया गया है, चांद रात में उस लड़की को मार दिया गया, गला काट दिया गया। ये गला काटना I S I S वाले सच में फॉलो कर रहे हैं क्या? मतलब जो ऐसे करता है गला ही काट रहा है। अब समझो इस बात को, गला काटा, हाथ काटा, बॉडी के मार्क्स डिस्ट्रॉय किए, बॉडी को पूरा म्यूटिलेट कर दिया। एक कुत्ते ने ढूंढी बॉडी, गड़ी हुई बॉडी को एक कुत्ते ने ढूंढा, तो वहाँ के नज़दीकी किसान ने देखा कि क्या है, तो उसने फिर पुलिस को बताया वगैरह वगैरह। मामला ऐसे पुलिस के पास पहुँचा।
तो एक प्यार करने वाली लड़की ने किसी पे भरोसा करके प्यार किया, उसने ये गलती नहीं की कि मैं मुसलमान से प्यार करके गलती कर रही हूँ ना। उस लड़के का एजेंडा था कि या तो मैं उसको प्यार में पटा के कन्वर्ट कर ले जाऊंगा अगर एग्री कर गई तो, और अगर कुछ आपत्ति हुई तो मार देंगे। शायद आपत्ति हुई होगी, जब वहाँ पे पता चला होगा कि मुसलमान है तो शायद लड़की ने आपत्ति दिखाई होगी। इससे पहले वो जाती, कंप्लेन करती, कुछ और करती कि मेरे साथ धोखा हुआ है, लड़की को मार दिया गया। अब केस गया पुलिस के पास, पुलिस ने छानबीन की, सब चीज़ें पता लगाई। बेशर्मी की हद देखिए, लड़के ने मारने के बाद अपनी नौकरी जहाँ वो पहले करता था, शायद लड़की के साथ ही ऐसे ही, तो वहाँ उसने फिर कंटिन्यू कर दिया। मतलब फ्री काम हो गया, एजेंडा पूरा हो गया। या तो कन्वर्ट कर दिया होता या मार दिया होता, कन्वर्ट नहीं कर पाए तो मार दिया। अब ये रही उस लड़के की फ़ोटो, लड़के का नाम है saquib. परिवार वाले कह रहे हैं कि पुलिस ने नहीं बताया था तो अब तक हम लोग को पता भी नहीं था कि लड़का मुसलमान है। तो लड़के का नाम है saquib. अब क्योंकि शायद लड़की के परिवार वाले अनदर कास्ट या रिलीजन में शादी के खिलाफ थे, तो मुझे लगता है कि इस डर से भी उसने शुरुआत में नहीं बताया होगा, और जब बताया तो शायद लड़की को भी झिझक हुई होगी, जो भी सीन है। अब क्यों मार दिया? क्योंकि लड़की इतना प्यार करती थी, घर से चोरी कर सकती है, जो लड़की अपने घर के गहने आपके साथ रह सकती है, सब कुछ कर सकती है। जो आपको काला जादू वाली बात मैंने बताई, लड़के ने उस लड़की को ताबीज़ भी पहनवाई थी, एक काला जादू करने वाले से भी मिलवाया था, कुछ काला जादू भी करवाया था अपने बस में कि सब कुछ कर सकूँ, आ, जो भी वश में करके करना है, शायद चोरी भी उसी वश में करवाई होगी, जो भी सीन है। अब वो केस की डिटेल का हिस्सा है। तो ये सब चीज़ें करवाई। लड़के के अंकल का कहना कि मारा इसलिए होगा कि फंसा लिया, फिजिकली अब्यूज़ कर लिया, आ, अच्छे से एक्सप्लॉइट कर लिया, पैसे लूट लिए, सब कुछ कर लिया, फिर यूजलेस हो गई लड़की, मार दिया। और सरप्राइज की बात यह है, वो गांव muslim डोमिनेटेड एरिया है जिस गांव में लाश मिली है, जिस गांव में वो लड़का रहता था saquib. दूसरी चीज़ ये कि उसके बाकी के एक दो भाई जो और हैं वो लोग ऑलरेडी ऐसी हरकतों में इन्वॉल्व रह चुके हैं, जिसमें से एक का तो क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है। मतलब love jihaad करना पूरे खानदान का एजेंडा है। ये लोग आई साइज में भर्ती क्यों नहीं हो जाते, कम से कम आर्मी एक आध दिन ठोक देती इन लोगों को। और जब saquib को उस स्पॉट पे ले जाया गया, जैसा कि आपको दिख रहा है, उसने भागने की कोशिश की, इनकाउंटर में तीन गोलियां भी लगी, शायद मरा नहीं। खैर, सरकार से ये उम्मीद है कि इसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन होना चाहिए, सबके सबको फांसी लगनी चाहिए, एक एग्जाम्पल सेट होना चाहिए कि bharat में love jihaad जैसा या कन्वर्जन जैसा या कोई भी ऐसी प्रैक्टिस करने की कोई कोशिश ना करे, रूह कांप जाए। और इसके लिए जनता को एक होना पड़ेगा। ये वीडियो शेयर करिए कम से कम, जिस पोर्टल पे आपको जिस न्यूज़ जो वीडियो आपको मिले आप तब तक शेयर करिए जब तक अगली कोई लड़की Ekta ना बने, जिसका गला कटा मिले, जिसको पछतावा हो जाए कि मैंने किसी saquib को Aman समझा और बेवकूफ़ बन गई, फैमिली के साथ धोखा किया और आज दुनिया में नहीं है। खैर, मैंने कोशिश किया मैक्सिमम पॉइंट कवर करने का, कुछ मिस हो गया होगा लिंक पढ़ लीजिएगा।
कुछ मैंने मिस कोट किया है, कमेंट में मुझे करेक्ट कर दीजिएगा। अभी भी किसी को हिंदू muslim का इल्ज़ाम लगाना है, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने कुछ भी अपने मन से मनगढ़ंत कहानी नहीं बनाई। अगर मैंने कहा कि love jihaad गलत है, उस पर आपको सवाल है तो आप गलत हैं भाई साहब। अगर मैंने कहा कि ये जो पूरा परिवार ही क्रिमिनल है, जिहादी है, पुलिस ने कुल छः लोगों को अरेस्ट किया है, जिसमें से कुछ saquib के परिवार के मेंबर भी हैं, जिसमें से दो तो महिलाएं ही हैं। ये आपको लिस्ट भी दिख रही होगी, नाम भी दिख रहा होगा। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि महिलाओं ने मिलकर एक लड़की को मारा, मतलब एक लेवल देखिए कि अगर एक लड़के ने मारा, जिहादी आतंकवादी सारी चीज़ें, महिलाएं भी इन्वॉल्व हैं, मतलब परिवार पैदा ही कर रहा था आतंकवादियों को। चार बीवी चालीस बच्चे, गज़वाए हिंद पाकिस्तान के यहाँ पे पल रहे हैं क्या? इसका तोड़ कानून से नहीं निकल सकता। कोई बचेगा तब तो कानून के पास जाएगा। समझिए इस बात को। अगर लड़की बच जाती तो शायद पुलिस के पास जाती, इससे पहले ही वो नहीं बच पाई, गला वला काट देगा। इसका तोड़ ये है कि लड़कियाँ अवेयर रहें। आप वीडियो शेयर करके, लिंक शेयर करके, न्यूज़ शेयर करके अवेयर कराइए उनको, कन्विंस करिए अपनी बहनों को कि बचे रहें ऐसे दरिंदों से। प्लीज़, ये आपके ऊपर है। अगर आपको मेरी कोई भी बात सही लगी हो उस वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ताकि ये दो चीज़ें करेंगे अगर आप ना, शेयर सब्सक्राइब, तो ये वीडियो की रीच बढ़ेगी। रीच बढ़ेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवेयर होंगे। अगर यहाँ तक देख लिया आपने तो वीडियो को बताइएगा कि कैसा लगा, कमेंट में बताइएगा, अच्छा बुरा कुछ ज़्यादा कम जो भी हो। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।